Hey everyone, welcome to my cooking lunch blog. I hope all of you are doing well. तो आज की जो रेसिपी है बहुत बहुत ज़्यादा इजी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो मैं पहले जिस बिल्डिंग में रहती थी उसके नीचे एक आंटी रहा करती थी। तो जब उन्हें पता चला कि मैं कुकिंग वगैरह ठीक ठाक कर लेती हूँ तो उन्होंने मुझसे कहा कि एक मुझे यूनिक सी रेसिपी बताओ जो मतलब बहुत ज़्यादा इजी हो और मैं बना पाऊँ, ऐसी रेसिपी मुझे बताना और घर में सबको पसंद भी आए। तो मैंने उन्हें ये रेसिपी बताई, उन तो वो बोली मुझे कि तुम बता रही हो तो मेरे मुंह में पानी आ रहा है, पता नहीं मैं जब खाऊंगी तब कैसा लगेगा। तो मुझे ये बात सुन कर के खुशी भी हुई और थोड़ा बुरा भी लगा। नेक्स्ट डे मैंने उनके लिए ये रेसिपी बनाई और मैं लेकर के गई, वो खाई, बहुत ज़्यादा उन्हें अच्छा लगा, वो बहुत ज़्यादा खुश हो गई। तो इस आज मैं बना रही हूँ कॉर्न चिल्ली राइस, जो कि बहुत ही यमी बनेगी और बहुत ही इंडियन स्टाइल में मैं बना रही हूँ इसे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर चार टमाटर, एक प्याज और एक लहसुन को मैंने यहाँ पर सेक लिया है आग पर डायरेक्टली। लहसुन जो है मैंने एक पूरा सेका है, मैं इसमें सिर्फ छः सात कली यूज़ करूँगी, बाकी का मैं किसी चटनी या सब्ज़ी में बना लूँगी। साथ ही मैंने यहाँ पर कॉर्न, जो स्वीट कॉर्न होता है उसे मैंने सेका है। अगर आपके घर साइड जो छोटे वाले मकई होते हैं ना, भुट्टे, वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो स्वीट कॉर्न। तो मैंने तो यहाँ पर स्वीट कॉर्न को मतलब आग में रोस्ट किया है, इससे एक अच्छा सा टेस्ट आता है। अगर आप चाहें तो इसे बॉईल करके भी यूज़ कर सकते हैं। जो टमाटर है उसे मैंने यहाँ अच्छे से काट लिया है। ये जब आप इसमें आग पर के सेक करके बनाएंगे ना तो इसका जो टेस्ट है, एक स्मोकी सा टेस्ट आता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और बहुत ही अच्छी रेसिपी है। आपको देख के लग रहा होगा बट ये बहुत ही ज़्यादा आसान है इसे बनाना। साथ ही मैंने मिक्सर जार में प्याज और टमाटर और लहसुन डाला है और ये मैंने लिए तीन कश्मीरी लाल मिर्ची जिसे मैंने भिगो के रखा हुआ था। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो आप नॉर्मल वाली मिर्ची ले सकते हैं, लेकिन उसके बीजे निकाल लें क्योंकि वो तीखी होती है और ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है। बस मैंने सिर्फ थोड़ा सा कलर के लिए इसे ऐड किया है। जो प्यूरी है मैंने उसे बना करके साइड में रख लिया है। अब रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक वॉक में तेल डाला है, उसके बाद ही मैंने यहाँ पर कॉर्न डाल दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर तेल की जगह बटर भी ले सकते हैं। और ये पहले से ही आग में सेक लिया था तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा देर के लिए इसे नहीं रोस्ट करेंगे, बहुत थोड़ी देर के लिए करेंगे। और इसमें जो हमने प्यूरी बनाई थी ना टमाटर और प्याज वाली, वो इसमें ऐड कर देंगे। जो मिक्सर जार में रह गया ना उसमें मैं थोड़ा सा पानी <laughs> नमक डाल करके उसकी चटनी बना लूँगी, क्योंकि अगर इसमें अभी डालेंगे ना तो वो जो राइस है ना वो गीली हो जाएगी। साथ ही मैंने इसमें सिर्फ थोड़ा सा नमक ऐड किया है, इसमें कोई भी मसाला कुछ भी मैंने इसमें नहीं डाला है, इसमें कुछ भी नहीं डालना है आपको।
बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है बट बहुत ज़्यादा टेस्टी। अब जो राइस कुक किए हुए राइस हैं वो मैंने इसमें ऐड किए हैं। आप चाहें तो एक दिन पहले के राइस भी इसमें ऐड कर सकते हैं या फिर कोई भी बचा हुआ चावल आप इसमें ऐड कर सकते हैं। साथ ही मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया क्योंकि राइस में थोड़ा नमक कम था और खूब सारा बारीक कटा हरा धनिया ऐड किया है। अच्छे से मिला लेंगे और दो तीन मिनट तक के लिए इसे पका लेंगे। तो यहाँ पर जो है ये कॉर्न स्मोकी राइस बन कर के तैयार है, बहुत ही यमी लगती है। आप लोग प्लीज़ एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब साथ ही मैं बना रही हूँ यहाँ पर प्याज और आलू की सूखी सब्ज़ी या फिर हम लोग इसे भुजिया बोलते हैं, तो वही मैं बना रही हूँ। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है बट बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगती है। आप लोग ये हरे प्याज को किस किस तरीके से बनाते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप लोग ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप लोगों के ढेर सारे कमेंट आते हैं, मुझे पढ़कर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और अंदर से मोटिवेट भी लगता है। तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है कि आप लोग ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। आलू मैंने यहाँ कट किया है तो आलू को मैंने यहाँ पर पतला पतला ही कट किया है जिससे कि पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेंगे। कढ़ाई को मैंने चढ़ा लिया, साथ ही मैंने यहाँ पर डाला है मस्टर्ड ऑयल। में थोड़ा धुआं निकल जाए तो इसमें मैं डालूँगी जीरा और खड़ी एक सूखी लाल मिर्च बस। उसके बाद मैंने इसमें आलू डाला है। आलू को मैंने पतला पतला ही काटा था तो भूनने में <laughs> मैंने बोला ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। आप लंच बॉक्स के लिए कुछ भी इस तरह से बनाए ना तो मतलब आप जो सब्जियाँ ना छोटी छोटी काटें जिससे कि वो पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा उन्हें। साथ ही मैंने इसमें हल्दी और नमक ऐड किया है और इसे थोड़ी देर के लिए और भूनेंगे। उसके बाद जो इसमें हमने जो बारीक कटा हुआ हरा प्याज था ना वो इसमें ऐड कर देंगे और इसे वापस से पकाएंगे। तो इसे मैंने यहाँ पर ढक दिया है ताकि जो आलू हैं वो अच्छे से जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं। आप चाहें तो इसे ऐसे ही पका सकते हैं। साथ ही मैं बना रही हूँ यहाँ पर अभी पराठा। तो जो मतलब प्लेन पराठा है ट्रायंगल में, मैंने आटा में सिर्फ नमक अजवाइन मंगरेला डाला था और ये मतलब मैंने नाश्ता में आज ये पराठा ही बनाया था, इसीलिए <laughs> वही आटा बचा हुआ है। नॉर्मल सी मैं ट्रायंगल शेप में ही जनरली पराठा बनाती हूँ, तो वही पराठा मैं यहाँ पर बना रही हूँ। तो मैं यहाँ पर ज़्यादा पराठा नहीं बनाऊँगी, सिर्फ मैं इन्हें दो ही पराठा दूँगी क्योंकि राइस भी है। और हाँ, मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि आप हमेशा रोटी में से एक निवाला क्यों तोड़ लेते हो। तो आशीष जो है जनरली तीन ही पराठा या रोटी खाते हैं तो मतलब हमारे में ऐसा कहा जाता है कि तीन रोटी या कुछ भी नहीं दिया जाता है, इसलिए मैं थोड़ा सा तोड़ करके उसे कम कर देती हूँ। बस यही रीज़न है कि मैं थोड़ा सा निकाल लेती हूँ तोड़ करके, क्योंकि मैं तीन देती हूँ। आज तो मैं वैसे दो ही दे रही हूँ। तो जो यहाँ पर पराठा है वो बन कर के तैयार है और ये जो आलू और हरे प्याज की जो सूखी सब्ज़ी थी ये भी बन कर के तैयार है। तो जो लंच है वो ऑलमोस्ट प्रिपेयर हो चुका है। तो मैं रोटी को रैप करने के लिए Oddy Uniwrap यूज़ कर रही हूँ। इसमें जो है रोटी लंबे समय तक एकदम सॉफ्ट रहती है और ये माइक्रोवेव सेफ़ है और इसमें कोई हार्मफुल केमिकल नहीं है, तो आप लोग इसे यूज़ कर सकते हैं। साथ ही ये है बहुत ही यमी, <laughs> क्या बोलूँ मैं, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा कॉर्न राइस को। और ये है आलू की सूखी सब्ज़ी और ये मैं आज दे रही हूँ खीरा, क्योंकि राइस के साथ कुछ भी नहीं चाहिए, ये ऐसे ही बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये रही आज की मेरी लंच की रेसिपी। I hope आप लोगों को पसंद आएगी और पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है अगर आप लोग वीडियो को शेयर करते हैं तो। और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोग ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट VLOG में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।